हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Bihari educator में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं RS Aggarwal बुक के Simplification चैप्टर को, ठीक है। और ये आपका रहेगा Simplification का पार्ट जीरो। हालांकि जीरो का कोई भी मतलब नहीं होता है मैथमेटिक्स में, क्योंकि आप PART-1 से स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन जीरो मैं इसलिए लिखा क्योंकि मेरे दोस्त ये जो क्वेश्चन आपको लिया गया है सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल के क्वेश्चन को इस वीडियो में कराया जाएगा, तो इसलिए मैं इसका पार्ट जीरो नाम रख दिया। तो इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। आइए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और क्वेश्चन समझने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके स्क्रीन पर ये रहा, देखिए दिया है आपको 6010 माइनस 6000, यहाँ पर डिवीजन, यहाँ पर भागा का चिन्ह है, भागे 10 इज इक्वल टू वाट। तो मेरे दोस्त एक चीज आपको पता होगा कि बोर्ड मास रूल पहले से भी पता होगा, नहीं पता है तो यहाँ पर लिख, लिख में देता हूं बोर्ड मास, ठीक है। बोर्ड मास कहने का मतलब हुआ कि सबसे पहले हम लोग एक्शन करेंगे ब्रैकेट का, उसके बाद हम लोग एक्शन करेंगे ऑफ का, उसके बाद डिवीजन का, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन का, उसके बाद एडिशन का, उसके बाद सब्ट्रैक्शन का। यानी मेरे कहने का मतलब हुआ कि जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन दिया जाए, यानी माइनस प्लस भागे गुणे आपको ब्रैकेट ऑफ ये सब मिक्स करके, तो सबसे पहले हम लोग ब्रैकेट का एक्शन करेंगे, उसके बाद ऑफ यानी गुणा, यहाँ पर काज इसको लिखा रहता है क्वेश्चन में हिंदी में का, और उसके बाद डिवीजन यानी भागा का, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन यानी गुणा का एक्शन करेंगे, उसके बाद एडिशन प्लस का, सबसे लास्ट में हम क्रिया करेंगे माइनस का, ठीक है। लेकिन मेरे दोस्त कभी-कभी क्वेश्चन में लाइन भी देता है, तो सबसे पहले हम लोग एक्शन करेंगे लाइन का। यहाँ पर तो लाइन से अभी रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है, लेकिन जैसे ही आएगा तो यहाँ पर लिखा रहेगा टू माइनस थ्री और लाइन दिया रहेगा प्लस टू, ठीक है। तो सबसे पहले ये नहीं कि एडिशन आ रहा है तो एडिशन का कैलकुलेशन कर लेंगे उसके बाद सब्ट्रैक्शन, नहीं मेरे दोस्त, यहाँ पर लाइन है तो पहले लाइन का कैलकुलेशन करेंगे। वो ऐसा क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट सिखा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तो ब्रैकेट है नहीं, ऑफ है नहीं, यहाँ पर डिवीजन है, तो डिवीजन का कैलकुलेशन कीजिए सबसे पहले। तो यहाँ पर देखिए तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, तो अब बच गया छः हज़ार दस माइनस छः सौ। तो यहाँ पर लिख लीजिए छः हज़ार दस माइनस छः सौ, तो कितना हो गया चौवन सौ दस। तो आपका राइट आंसर हो गया चौवन सौ दस। आइए सेकेंड क्वेश्चन, देखिए इसी प्रकार का सेम टू सेम क्वेश्चन है और कुछ लोग क्या करेंगे कि देखते देखते क्वेश्चन का आंसर गलत करके दे देंगे। जैसे देखिए बहत्तर भागे नौ दिया है तो आप डायरेक्ट कर दिए नौ आठ नौ आठ बहत्तर और उसके बाद गुणा करेंगे, जो कि गलत हो जाएगा मेरे दोस्त। यहाँ पर ब्रैकेट के बाद ऑफ यानी मल्टीप्लीकेशन का एक्शन करेंगे। यहाँ पर ऑफ का मतलब होता है का, तो यहाँ पर सबसे पहले तो का का ना क्रिया करेंगे मेरे दोस्त, तो बहत्तर और यहाँ पर भागे नौ मल्टीप्लाई बाई वन बाई थ्री का कैलकुलेशन करेंगे तो ये थ्री टाइम्स में चला जाएगा, ठीक है। तो अब आप भागा का कैलकुलेशन कर सकते हैं, तो बहत्तर भागे तीन कितना हो जाएगा चौबीस, और प्लस यहाँ पर बचा दो बाई तीन और मल्टीप्लाई बाई दो एक कम दो एक तीन बाई दो, ठीक है। तो ये तो दो दो तीन तीन कैंसिल हो गया, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, चौबीस और प्लस एक। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री, देखिए बहुत ही लाजवाब और बेहतरीन क्वेश्चन होता है इस प्रकार के मिक्स्ड फ्रैक्शन का। इस प्रकार के क्वेश्चन को हम लोग बोलते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन। मिक्स्ड फ्रैक्शन का क्वेश्चन है, मिक्स्ड फ्रैक्शन। तो कुछ लोग क्या करते हैं कि इसको सबसे पहले प्रॉपर फ्रैक्शन यानी नॉर्मल फ्रैक्शन में लिखते हैं, उसके बाद कैलकुलेशन करते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर दिया है दो पूर्णांक एक बाई दो, तो क्या करेंगे दो मल्टीप्लाई बाई दो प्लस एक यानी पाँच बट्टे दो लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे चार तिहाई बारह एक तेरह बट्टे में चार, और उसके बाद सबको इस प्रकार से नॉर्मल फ्रैक्शन यानी प्रॉपर फ्रैक्शन में लिखने के बाद कैलकुलेशन करेंगे। लेकिन मेरे दोस्त आप कंपटीशन के छात्र हो तो इतना टाइम आप व्यर्थ क्यों करोगे, ठीक है। यहाँ पर जब मिक्स फ्रैक्शन का क्वेश्चन है तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में ही आंसर लिखना है, तो डायरेक्ट आप कीजिए। जैसे देखिए मैं आपको सिखाता हूं कि किस प्रकार से करना है। देखिए यहाँ पर समझिए थोड़ा सा लाइट चली गई है तो मुझे बल्ब जलाने दीजिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए अगर दो पूर्णांक एक बाई दो को हम लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, दो प्लस एक बाई टू। अरे मेरा दोस्त दो दूना के चार एक पाँच बट्टे दो, इसका मतलब भी हुआ पाँच बट्टे दो, और इसका मतलब भी हुआ दो दूना के चार एक पाँच बट्टे में दो। तो ऐसा आप लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हो मेरे दोस्त। तो उसी प्रकार से अगर जब कैलकुलेशन किया जाए, देखो एकदम ध्यान से समझना, तो इस पूर्णांक का कैलकुलेशन अलग कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर जिसको मैं गोल गोल बना रहा हूं, और उसके बाद यहाँ पर जो फ्रैक्शन है इसका कैलकुलेशन अलग कर लीजिए, आपका राइट आंसर आ जाएगा हंड्रेड परसेंट और कम समय में। जैसे देखिए मैं करके दिखा देता हूँ, ये हो गया दो तीन पाँच और दो सात, तो सात पूर्णांक कितना लिख सकते हैं, या सात प्लस लिख दो। देखो तो दो पूर्णांक एक बट्टे दो का मतलब भी होता है दो प्लस एक बाई टू, तो दो पूर्णांक एक बाई दो लिखिए या दो प्लस एक बाई दो लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं प्लस लिख दिया, यहाँ पर हो गया एक बाई टू प्लस एक बाई चार प्लस एक बाई थ्री, और यहाँ पर कुछ नहीं है तो x का वैल्यू पूछा है, मान लीजिए कि x है, और बराबर आपका हो गया तेरह पूर्णांक पाँच बाई बारह, यानी तेरह सही पाँच बाई बारह। आप कैलकुलेशन कीजिए तो कितना हो गया सात प्लस इसका एलसीएम लीजिए तो हो जाएगा चार तिहाई बारह, तो हो जाएगा दो छः के बारह, चार तिहाई बारह, तीन चौके बारह प्लस एक्स बराबर तेरह पूर्णांक पाँच बट्टे बारह। आप एक लाइन में कैलकुलेशन कर सकते हो, यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, स्टेप को स्किप नहीं कर रहा हूँ बिल्कुल भी, ठीक है। तो आप लोग समझिए हंड्रेड परसेंट। तो हो जाएगा छः तीन नौ चार तेरह बट्टे में बारह, तो सात प्लस तेरह बट्टे में बारह को क्या लिख सकते हो मेरे दोस्त, तेरह बट्टे बारह है तो बारह एक कम बारह, एक पूर्णांक एक बट्टे में बारह लिख सकते हो, बोलो हाँ। तो हो जाएगा एक पूर्ण एक पूर्णांक एक बट्टे में बारह, बारह प्लस एक्स बराबर हो जाएगा तेरह पूर्णांक पाँच बट्टे में बारह। देखिए तो सात एक आठ जुड़ जाएगा तो हो जाएगा आठ पूर्णांक एक बट्टे में बारह प्लस एक्स बराबर तेरह पूर्णांक पाँच बट्टे में बारह। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, तेरह में से आपको आठ चला गया तो तेरह में से आठ चला जाएगा तो हो जाएगा पाँच, और पाँच बाई बारह में से एक बाई बारह गया तो चार बाई बारह यानी एक बाई तीन, तो पाँच पूर्णांक एक बाई तीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। घबराइए नहीं, हड़बड़ाइए नहीं और धैर्य बनाकर रखिए, पेशेंस बनाकर रखिए। जिस प्रकार मैं एग्जाम्पल करा रहा हूँ उस प्रकार से सारे चैप्टर के क्वेश्चन को भी करवाया जाएगा और बेस्ट वे में करवाया जाएगा, तो आप हंड्रेड परसेंट सीख जाइएगा, लेकिन थोड़ा सा आपको पेशेंस बनाकर रखना होगा, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, उसी प्रकार का सेम टू सेम क्वेश्चन है। तो मेरे दोस्त क्या कहें आपको कि सबसे पहले पूर्णांक का कैलकुलेशन अलग कीजिए, उसके बाद फ्रैक्शन का कैलकुलेशन अलग कीजिए। तो हो गया एक प्लस ग्यारह प्लस एक सौ ग्यारह प्लस एक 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 फोर टाइम्स है प्लस, देखो तो इसका कैलकुलेशन करेंगे तो एक बाई टू, एक बाई टू कितना हो गया एक, और यहाँ से हो गया एक, ठीक है। तो एक एक आपका हो गया दो, इसको रह गया जोड़ना। तो एक प्लस ग्यारह प्लस एक सौ ग्यारह प्लस ग्यारह सौ ग्यारह एक पैटर्न दिख रहा है। तो इस प्रकार के जब भी क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर कितना है, चार एक एक है, तो हम लोग तीन तक जाते हैं या फिर चार तक चले जाते हैं मेरे दोस्त, क्योंकि चार है तो एक दो तीन चार लिख दो प्लस दो लिख दो, तो कितना हो जाएगा बारह सौ छत्तीस। अरे मेरे दोस्त बहुत ही सिंपल होता है एक एक जोड़ना। जैसे देखो एक प्लस ग्यारह प्लस एक सौ ग्यारह प्लस ग्यारह सौ ग्यारह प्लस एक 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 एक, यहाँ पर फाइव टाइम्स है तो क्या हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच, बस। अगर स्क्वायर करना रहता तो एक का स्क्वायर कितना होता है एक, और ग्यारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा दो पर जाएंगे फिर एक पर आ जाएंगे। देखो यहाँ पर एक सौ ग्यारह का स्क्वायर लिखना रहता तो यहाँ पर तीन एक एक है तो तीन तक जाएंगे, एक दो तीन फिर नीचे उतर जाएंगे, ठीक है। तो ग्यारह का कैलकुलेशन बहुत ही सिंपल होता है। तो आपको उम्मीद है, मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। देखो एक प्लस ग्यारह प्लस एक सौ ग्यारह प्लस ग्यारह सौ ग्यारह है तो अंतिम में कितना है चार है, चार बार एक है तो चार बार लिख दो, एक दो तीन चार तक लिख दो, आपका ऐड हो गया। या फिर चाहो तो नॉर्मल ऐड कर सकते हो यार, इसमें क्या दिक्कत है। आइए क्वेश्चन नंबर चौबीस, देखो बहुत ही लाजवाब और बेहतरीन क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन लोगों के सामने जब रख दिया जाता है तो लोग चिंता में पड़ जाते हैं कि इसका हल कैसे होगा। मेरे दोस्त ये आपको लेटर फ्रैक्शन का क्वेश्चन है, इसको हम लोग बोलते हैं लेटर फ्रैक्शन।
लेकिन लेटर फ्रैक्शन में वन बट्टे में इतना का वैल्यू होता है सिर्फ, यहाँ पर वन बट्टे का कुछ मतलब नहीं होता। लेटर फ्रैक्शन इतना को हम बोलते हैं, ठीक है, कि वन बट्टे में वन प्लस वन बट्टे में वन प्लस वन बट्टे में वन प्लस, या फिर टू टू रह जाएगा, तीन दो चार पाँच कुछ भी रह जाएगा, ठीक है। तो इसका कैलकुलेशन किस प्रकार से करना है आइए सिखाते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर लास्ट वाला टर्म्स को पकड़िए, तो एक बाई टू है तो लिख दीजिए एक और दो, ठीक है। एक ही क्वेश्चन है तो मैं, मुझे पता है कि आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन मेरे दोस्त अगर आपको चाहिए इस पर डिटेल्स वीडियो, यानी प्रत्येक प्रकार के क्वेश्चन आपको हर एक प्रकार के क्वेश्चन कराया जाए इस प्रकार के, तो आप कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट कीजिए, मैं इस पर एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा और Simplification चैप्टर पढ़ाऊंगा तो उसमें इस प्रकार के क्वेश्चन शायद आएंगे, तो आप सीख भी जाइएगा, आप रेगुलर फॉलो कीजिएगा मेरे वीडियो को। तो यहाँ पर सीखिए, यहाँ पर एक दो हो गया। अब यहाँ पर कितना बार एक्शन करना है, तो एक दो तीन, इसके अकॉर्डिंग एक्शन करना है, तो एक दो तीन बार एक्शन करना है। देखो क्या किया गया है, अगर नॉर्मल जोड़ बढ़ाते जाते, ठीक है, नॉर्मल ऐड और सब्ट्रैक्ट है आपको, तो यहाँ पर क्या करते नीचे से कैलकुलेशन करते, तो ये कितना हो जाता, दो दूना के चार माइनस एक, तो तीन बट्टे में दो हो जाता, ठीक है। तो ये पलट हो जाता तो हो जाता दो प्लस यहाँ पर दो बट्टे में तीन हो जाता, ठीक है। इस प्रकार से आप नीचे से कैलकुलेशन कर सकते हो बेसिक से भी, लेकिन मेरे दोस्त यहाँ पर गलत होने का चांस आपको ज़्यादा रहता है। तो क्या कीजिए कि मैं जो बता रहा हूँ उसको फॉलो कीजिए। देखो यहाँ पर दो से दो में मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पर एक्शन है दो, तो दो में दो से मल्टीप्लाई कर दिए, ठीक है। तो दो में दो से जब मल्टीप्लाई कर दिए तो एक घटाना भी है, यहाँ पर आराम से समझो ना मेरे दोस्त, यहाँ पर दो आपको एक बट्टे दो आ गया, तो इसी का वैल्यू मैं लिखना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए दो दूना के चार माइनस एक तीन बट्टे में दो हो जाएगा। तो उसी प्रकार से हम यहाँ पर लिखना चाहें कि दो और दो में मल्टीप्लाई कर दिए और एक यहाँ पर है तो एक यहाँ पर लिखें तो एक को घटा दिए, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, दो दूना के चार माइनस एक तीन। एकदम आराम से समझो यार, हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला लिखना रह गया, तो क्या कीजिएगा कि तीन में फिर आप दो से मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना हो जाएगा, तीन दूना के छः प्लस दो ऐड कर दीजिए तो हो गया आठ। फिर नेक्स्ट वाला लिखना रह गया तो ठीक है भाई लिख देते हैं। तो यहाँ पर कितना है दो, तो आठ में दो से मल्टीप्लाई कीजिए और तीन ऐड कीजिए तो कितना हो गया, आठ दूनी के सोलह तीन उन्नीस, ठीक है। अब रह गया आपका आंसर लिखना, तो सिर्फ और जितना तक मैं यहाँ पर लाल कलर से यहाँ पर घेरा बनाया हूँ उतना तक का आंसर लिखना रहता तो आप लिखते लास्ट वाला बट्टे में इतना, ठीक है। यहाँ पर देखो एक बट्टे दो का मतलब क्या लिखे हैं, यहाँ पर एक पहले वाला को लिखे हैं और बाद वाला को लिखे हैं, ठीक है। उसी प्रकार से इसका हम आंसर लिखना चाहते हैं तो बाद वाला को पहले लिखते और और पहले वाला को बाद में लिखते। जैसे देखो ना यहाँ पर उन्नीस बट्टे में आठ हो जाएगा, ठीक है।
लेकिन मेरे दोस्त, लेकिन लेकिन एक चीज समझो कि यहाँ पर वन बट्टे का वैल्यू नहीं आया है, सिर्फ इतना का वैल्यू आया है जहां तक मैं बॉर्डर बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर वन बट्टे का वैल्यू इतना आया है तो वन बट्टे निकालना रहेगा, माफ कीजिएगा, इतना का वैल्यू इतना आया है तो वन बट्टे निकालना रह जाएगा, तो आठ जो चला जाएगा ऊपर, तो आठ बट्टे उन्नीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। नहीं समझ में आया ना, मुझे पता है कि नहीं समझ में आएगा, तो मेरे दोस्त इसके लिए आप लोग कमेंट कीजिए। हालांकि Simplification में ऐसा क्वेश्चन आएगा तो मैं कराऊंगा, लेकिन कमेंट कीजिए, मैं इस पर डिटेल्स वीडियो बनाऊंगा। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, दिया है ए बट्टे में बी बराबर पाँच बट्टे में चार हो तो A square plus B square बट्टे में A square minus B square का मान ज्ञात करना, ठीक है। ए बराबर पाँच रख दीजिए, बी बराबर चार रख दीजिए, तो हो जाएगा पचास पच्चीस और प्लस सोलह, तो ये हो जाएगा पच्चीस माइनस सोलह, तो पच्चीस प्लस सोलह कितना हो गया, पच्चीस सोलह पच्चीस सोलह फोर्टी नाइन फोर्टी वन, ठीक है, और सोलह नौ पच्चीस तो ये हो गया नौ, तो इकतालीस बट्टे में नौ आ गया, ठीक है। आप सोचोगे कि सर ए का डायरेक्ट वैल्यू क्यों रख दिए पाँच, अरे मेरे दोस्त यहाँ पर देख रहे हैं कि A square plus B square बट्टे में A square minus B square है, अगर यहाँ पर के रख देते, के कांस्टेंट है, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर सब जगह के के आ जाता, के स्क्वायर के स्क्वायर, तो यहाँ पर भी कॉमन आ जाता के स्क्वायर, और यहाँ पर भी कॉमन आ जाता के स्क्वायर, तो डायरेक्ट हम लोग उतना चीजें के बारे में क्यों सोचे, ठीक है, आप लोग थोड़ा सा फास्ट सोचिए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, वो इतना इतना का वैल्यू दिया है। सबसे पहले आपको देखते ही एक पैटर्न चला जाना चाहिए पता है कि देखो तो ए दिया है और ए दिया है, सेम संख्या लिखा है, और यहाँ पर मान लीजिए कि ये बी दिया है तो ये भी बी दिया है, तो ऊपर दिया है A square minus B square, तो अब नीचे देखना रह गया कि ए प्लस बी दिया है कि ए माइनस बी दिया है, ठीक है मेरे दोस्त। तो अगर हम पचाहा पच्चीस, पाँच में से पाँच घटाते हैं तो जीरो हो जाता है, या फिर पचाहा पच्चीस, ठीक है, यहाँ पर पाँच में से पाँच घटाते हैं तो भी जीरो आ जाता है, या फिर पाँच में पाँच जोड़ते हैं तो भी जीरो आ जाता है। तो आपको फाइनली पता नहीं चला कि ए प्लस बी नीचे का दिया है या फिर ए माइनस बी दिया है। तो हम लोग थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन कर लेंगे, जैसे छः सात आठ नौ पाँच, यहाँ पर तीन सात आठ नौ पाँच दिया है, तो घटा कर देख लीजिए, एक बार जोड़कर देख लीजिएगा, तो पाँच में से पाँच गया जीरो, नौ में से नौ गया जीरो, आठ में से आठ गया जीरो, सात में से सात गया जीरो, और यहाँ पर छः में से तीन गया तीन, यानी कि घटा कर किया है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, ए माइनस बी, ठीक है। तो मेरे दोस्त A A square minus B square ऊपर हो गया और बट्टे में ए माइनस बी, तो A square minus B square क्या हो जाता है, तो A plus B into A minus B, और बट्टे में तो ए माइनस बी है ही, तो ए माइनस बी से ए माइनस बी आपका कैंसिल हो गया, तो आपको ए प्लस बी लिखना रह गया, तो इतना ए है और ए बी है, तो ऐड कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे देखिए पाँच प्लस पाँच हो गया दस, शून्य नौ नौ अठारह एक उन्नीस हो गया, और आठ आठ सोलह एक सत्रह हो गया, ठीक है, सात सात चौदह एक पंद्रह हो गया, छः तीन नौ एक दस हो गया। ठीक है, इतना आपका राइट आंसर हो गया। आइए क्वेश्चन नंबर आठ, आठ देखिए उसी प्रकार से किया है, आपको सिर्फ समझ में आना चाहिए। देखो तो ए ए ए यहाँ पर माइनस बी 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 यानी सेम संख्या दिया है, तो इसको हम दो सौ सैंतालीस को ए मानते हैं और एक सौ सैंतीस को बी मानते हैं, तो हो जाएगा A cube minus B cube. और यहाँ पर देखो तो ए स्क्वायर दिया है प्लस यहाँ पर ए बी दिया है और प्लस यहाँ पर बी स्क्वायर दिया है। बस आपका कैलकुलेशन हो गया मेरे दोस्त। यहाँ पर A cube minus B cube बराबर क्या होता है, तो दुनिया को पता है कि A cube minus B cube बराबर होता है A minus B into A square plus B square plus A B. ठीक है, और बट्टे में आपको दिया है A square plus B square plus A B, तो इतना से तो इतना कैंसिल हो गया, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ए माइनस बी। तो ए कितना है टू फोर्टी सेवन और बी है एक सौ सैंतीस। ठीक है, तो सात में से सात गया जीरो, चार में से तीन गया एक, दो में से एक गया एक, यानी आपका राइट आंसर हो गया एक सौ दस। हवा में उड़ाते चलिए इस प्रकार के क्वेश्चन को। आइए क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, ये क्वेश्चन किस टाइप का है, इसको हम लोग बाइनरी ऑपरेशन कहते हैं। बाइनरी ऑपरेशन, इसमें कुछ नहीं करना होता है मेरे दोस्त, सिर्फ इसका नाम भयंकर है लेकिन काम कुछ नहीं है। यहाँ पर दिया है ए स्टार बी, तो इसका मतलब दिया है कि ए को जोड़ कर ए का स्क्वायर करना है और उसमें जोड़ना है बी का स्क्वायर, उसमें से माइनस करना है ए बी। आपको पैटर्न ए दिया है कि ऐसे ही करना है। तो यहाँ पर छः छः स्टार नौ दिया है, तो छः को हम क्या करेंगे, उसका भी स्क्वायर करेंगे, प्लस जोड़ेंगे नौ का स्क्वायर और माइनस ए बी किया है तो हम छः नवा चौवन कर देंगे। ठीक है, बस आपका आंसर आ गया। जिस प्रकार से यहाँ पर पैटर्न दिया रहेगा उसी प्रकार से इसका कैलकुलेशन किया जाता है बाइनरी ऑपरेशन में। ठीक है, तो कितना हो जाएगा, छः छः के छत्तीस plus eighty one minus fifty four, तो हो गया छः एक सात आठ तीन ग्यारह एक सौ सत्रह माइनस चौवन, तो सात में से चार गया तीन और ग्यारह में से पाँच गया छः, तो आपका आंसर हो गया सिक्सटी थ्री। आइए दस देखिए दिया है ममता के पास सौ रुपये तथा पचास रुपये के कुल पचासी नोट है जिसका मूल्य पाँच हजार है, इसमें से पचास रुपए के नोट कितने हैं। तो हमने मान लिया यानी कंसीडर कर लिया कि पचास रुपए के नोट जो है एक्स है। ठीक है, एकदम आराम से समझिए, बहुत ही सिंपल है। तो पचास रुपए के नोट एक्स है तो सौ रुपए के नोटों की संख्या क्या हो जाएगी, तो सौ रुपए के नोटों की संख्या हो जाएगी सौ माइनस एक्स, क्योंकि टोटल नोट तो आपके पास सौ है, ठीक है। अब माफ कीजिएगा पचासी नोट है तो पचासी माइनस एक्स हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा मुझे माफ कर दीजिएगा। देखो यहाँ पर मान लीजिए कि पचास रुपए के एक्स नोट है, तो यहाँ पर दिया है कि पचास रुपए तथा सौ रुपए के कुल मिलाकर पचासी नोट है, तो पचास रुपए के एक्स नोट हो गया तो सौ रुपया कितना नोट होगा मेरे दोस्त, पचासी माइनस एक्स, जाहिर सी बात है। अब दिया है कि टोटल का मूल्य पांच हजार है, ठीक है। तो मेरे दोस्त यहाँ पर एक चीज समझो कि पचास रुपए के एक्स नोट है, ठीक है, सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस फ्रेंड, थोड़ा सा यहाँ पर कंप्रोमाइज कीजिए। आइए समझते हैं क्या समझा रहे थे कि पचास रुपए के नोटों की संख्या एक्स है तो सौ रुपए के नोटों की संख्या हो जाएगा पचासी माइनस एक्स, ठीक है। तो टोटल मूल्य आपको दिया है पाँच हजार। तो मेरे दोस्त यहाँ पर देखो कि सौ रुपये तथा पचास रुपये के पचासी नोट हैं, तो यहाँ पर देखा जाए कि पचास रुपये के अकॉर्डिंग कितना मूल्य हुआ, तो मेरे दोस्त एक्स नोट है तो पचास पचास रुपए के एक्स नोट है तो टोटल मूल्य कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे सर पचास एक्स, ठीक है, प्लस और सौ के नोटों की संख्या है पचासी माइनस एक्स, ठीक है, तो टोटल कितना मूल्य हो जाएगा, सौ मल्टीप्लाई बाई पचासी माइनस एक्स, और जबकि क्वेश्चन में टोटल मूल्य दिया है पाँच हजार। बस कैलकुलेशन कर लीजिए, थोड़ा सा फास्ट कीजिए क्योंकि यहाँ पर इस क्वेश्चन में ज़्यादा समय चला गया, तो हो जाएगा पचास एक्स प्लस पचासी सौ माइनस सौ एक्स बराबर हो जाएगा पाँच हजार। तो ये कितना हो जाएगा, पचासी सौ में से पाँच हज़ार माइनस कर लीजिए, पचासी सौ में तो हो जाएगा पैंतीस सौ और ये हो जाएगा माइनस पचास एक्स, तो इस साइड जाएगा तो प्लस पचास एक्स हो जाएगा, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा साढ़े सात सौ, तो आपका राइट आंसर हो गया साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ, माफ कीजिएगा जीरो जीरो यहाँ पर कैंसिल हो गया, तो पाँच सात पैंतीस सत्तर, पाँच सात पैंतीस सत्तर मेरे दोस्त माफ कीजिएगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पचास के नोटों की संख्या सत्तर हो गया। ये क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए बोला है चौदह पेन सत्रह पेंसिल का मूल्य एक सौ छियालीस रुपया है, यानी सत्रह पेन चौदह पेन प्लस सत्रह पेंसिल एक सौ छियालीस रुपया, तो सत्रह पेन प्लस चौदह पेंसिल कितना दिया है एक सौ चौंसठ, एक सौ चौंसठ है, तो तीन पेन का मूल्य ज्ञात करना है। मेरे दोस्त इस क्वेश्चन को होमवर्क देते हैं और देखते हैं कौन बंदा इसका राइट आंसर लिख कर देता है। और एक चीज, एक पैटर्न आपको दिख रहा है, आ, दिखेगा तो भी ठीक, नहीं दिखेगा तो भी ठीक, आप लोग बना के इसका जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। यहाँ पर देखो चौदह पेन सत्रह पेंसिल बराबर एक सौ छियालीस और सत्रह पेन प्लस चौदह पेंसिल बराबर एक सौ चौंसठ रुपया है, तो आपको तीन पेन का पेन का मूल्य ज्ञात करना है, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर बारह, आइए क्वेश्चन नंबर बारह देखिए क्या क्या है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन और शायद आज का लास्ट क्वेश्चन भी है। देखिए कि एक व्यक्ति अपने वेतन का दो बाई पाँच भाग किराए पर खर्च करता है, अच्छा मकान के किराए पर, और शेष का तीन बाई पाँच दस भाग खाने पर, और शेष का एक बाई आठ भाग, यहाँ पर एक बाई आठ भाग है, यात्रा पर खर्च करने के बाद चौदह सौ सत्तर रुपया बचाता है, तो वह खाने पर कितना खर्च करता है। देखो इस प्रकार के क्वेश्चन को ढेरों सॉल्यूशन चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको करा दूंगा। लेकिन यहाँ पर समझिए कि, कि यहाँ पर बचत बराबर अगर बचत कर दें तो आपका आंसर आ जाएगा। मान लीजिए कि व्यक्ति का टोटल इनकम एक्स रुपया है और उसका दो बाई पाँच भाग खर्च कर दिया, तो पाँच में से दो गया कितना, तीन बाई पाँच बचा, ठीक है। और शेष का बोल रहा है तीन भाग तीन बाई दस भाग खर्च कर दिया, तो शेष कितना बचा, तो दस में से तीन गया सात बाई दस भाग। और एक बाई आठ भाग यात्रा पर खर्च कर दिया, तो एक बाई आठ का शेष कितना हो जाएगा, तो आठ में से एक गया सात बाई आठ, और इतना का वैल्यू दिया है चौदह सौ सत्तर, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल इनकम तो आप आसानी से निकाल सकते हो उस बंदे का। देखो तो कितना हो जाएगा, कट कुछ नहीं रहा है क्या, अच्छा कट रहा है, सात दूना के चौदह, सात एकम सात जीरो, सात तिया इक्कीस, जीरो हो गया, तीन दहा में तीस, एक्स बराबर कितना हो जाएगा, दस पाँच पचास, पाँच आठे चार सौ, चार सौ दहा में चार हजार। टोटल इनकम पूछता तो हम लोग डायरेक्ट लिख देते हैं कि सर चार हजार होगा, लेकिन यहाँ पर पूछा क्या है, वो खाने पर कितना खर्च करता है। तो मेरे दोस्त खाने पर कितना खर्च करता है यहाँ पर समझो, बोल रहा है कि अपने वेतन का दो बाई पांच भाग मकान पर, तो चार हजार का दो बाई पांच भाग मकान पर खर्च कर दिया तो बचा कितना, तो दो बाई पांच का शेष यानी तीन बाई पांच, ठीक है, ये शेष बच गया। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन ने साफ तौर पर कहा है कि शेष का तीन बाई दस भाग आपको खाने पर खर्च करता है, तो शेष इनकम इतना हो गया और इसका हम तीन बाई दस भाग खाने पर खर्च कर देंगे तो आपका राइट आंसर नहीं निकल जाएगा। यही तो पूछ रहा है कि वह खाने पर कितना खर्च करता है, एकदम निकल जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, पाँच आठ चालीस यानी अस्सी, आठ नवा हो जाएगा बहत्तर यानी सात सौ बीस रुपया, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, अब चैप्टर स्टार्ट कर देंगे Simplification का, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर एक्स से, ठीक है। ये तो आपका सब एग्जाम्पल था, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.